हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आलोक रंजन सिंह और देखिए ये जो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज़ में लेकर आपके साथ आ रहा हूँ, इसको बहुत इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही तरीके से फॉलो कीजिए और अगर आप चाहें तो इसका notes भी प्रिपेयर करिए, क्योंकि बीपीएससी के मेंस एग्ज़ाम्स में पूछा जाने वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक या फिर क्या है कि मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स जो हर एग्ज़ाम्स में आपसे पूछा जाएगा, ये संभावनाएँ रहती है। ठीक है, तो मैं वो सारे टॉपिक्स आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। पिछले वीडियो में यानी कि लास्ट जो हमने मेंस के लिए lecture लाया था उसमें हमने पटना कलम को डिस्कस किया था। आज के lecture में हम Mauryan Art and Architecture को डिस्कस करेंगे और ये टॉपिक हमारे मेंस पेपर के किस सेक्शन में आएगा तो आपको पता होगा मेंस में G S one, G S two और एस ए पेपर आते हैं। तो यहाँ पे हम बात जी एस वन की कर रहे हैं। ठीक है, जी एस वन में तीन सेक्शन होते हैं। तीन सेक्शन में जो पहला सेक्शन होता है ना, उसमें होता है आर्ट एंड कल्चर। ठीक है, आर्ट एंड कल्चर और साथ में modern modern history of India और फिर इंडिया एंड बिहार दोनों ही साथ में यहाँ पे होता है। तो यहाँ पे हम आर्ट एंड कल्चर पहले यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। मॉडर्न हिस्ट्री के भी टॉपिक्स लेकर हम आएंगे ज़रूर। ठीक है, तो इसको बहुत ही शिद्दत से फॉलो कीजिए। चलिए तो शुरुआत करते हैं। तो देखिए, मौर्यन आर्ट और आर्किटेक्चर की बात कर रहे हैं, यानी कि हम मौर्यन पीरियड की बात कर रहे हैं। जो मौर्य साम्राज्य एक वक्त था 322 से 185 बीसी के का ये जो ड्यूरेशन है, इसके इस वक्त में मौर्यन अंपायर अपने पीक पे था। ठीक है, यानी कि आप कह सकते हो कि मौर्यन अंपायर एक पहला ऐसा अंपायर था जो लगभग ऑलमोस्ट कहिए कि पूरे भारत में इसका राज्य था। या, यानी प्रेजेंट डे आप बांग्लादेश देखो, प्रेजेंट डे पाकिस्तान देखो, ये सारा कुछ जो है वो मौर्यन अंपायर के अंडर आता था। ठीक है, और मौर्यन अंपायर जो है वो शुरुआत कहाँ से हुआ था? मगध मगध रीजन से शुरुआत हुआ था। ठीक है, और उसी वक्त अब बात करें कि जब इतना पावरफुल और पूरा मजेस्टी हो गया था ये मौर्यन अंपायर, तो मौर्यन अंपायर पूरा फल फूल रहा था और पाटलिपुत्रा भी यहाँ पे फल फूल रहा था। ठीक है, तो उसी वक्त क्योंकि मौर्यन अंपायर पूरा फल फूल रहा था, उसी वक्त ये मौर्यन आर्ट और आर्किटेक्चर को भी एक बड़ा बढ़ावा मिला।
ठीक है, मौर्यन ये पहले थे जिन्होंने स्टोन्स यानी पत्थरों का उपयोग किया आर्ट एंड आर्किटेक्चर को बनाने में, क्योंकि पत्थर से बनने पे ये ज़्यादा टाइम तक टिक सकते थे। And we still have their relics today, आज भी उसके अवशेष हमें मिलते हैं। आगे देखिए तो individualistics in identity and ideology. अब ये जो था Mauryan art and architecture, ये आइडेंटिटी में तो इंडिविजुअलिस्टिक था लेकिन और आइडियोलॉजी में भी, तो ये भी आप ध्यान रखिए। अब Mauryan art and architecture के कैटेगरी में आते हैं कि Mauryan art and architecture को कितने कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। तो एक तो स्टेट आर्ट कहें या फिर कोर्ट आर्ट कहें, और दूसरा हो जाता है आपका फोक आर्ट और पॉपुलर आर्ट। क्या डिफरेंस है? तो जो स्टेट आर्ट है या कोर्ट आर्ट है, आप समझिए कि ये राज दरबार में बनाया जाने वाला एक आर्ट है, यानी कि राजाओं द्वारा बना बनवाया जाने वाला ये आर्ट है, क्योंकि इसमें जो है राजा उसमें पैसे देते थे, राजा इसको स्पॉन्सर्ड करते थे। जैसे मह-, महलों पर जो आर्ट एंड आर्किटेक्चर बनाया जाता था मौर्यन टाइम में, या जो पिलर्स पे बनाया जाता था, जो सिक्कों पे, स्तूपास पे, केव्स पे, विहार पे, इन सब चीज़ों पे जो आर्ट एंड आर्किटेक्चर बनाया जाता था मौर्यन आर्ट में, वो कोर्ट आर्ट होता था, यानी कि उसको स्पॉन्सर्ड कौन करता था, तो उस वक्त के राजा। वहीं पे एक दूसरा हम कैटेगरी देखते हैं तो वो है फोक आर्ट, या फिर इसको पॉपुलर आर्ट भी कहते हैं। ठीक है, दोनों नाम आप लिख सकते हो। ये एक इंडिविजुअलिस्टिक था, इंडिविजुअल था नेचर में, क्योंकि ये किसी स्टैचूज बनाया जाता था, रिंग स्टोन्स बनाया जाता था, पॉटरी बनाया जाता था, स्कल्पचर्स था। तो इस ये स्टैचूज, रिंगटोन्स, पोट्री, स्कल्पचर्स, इन सारे चीज़ों, ये सारे चीज़ें जो है वो आम जनजीवन में बनाई जाती थी, आम लोग इसको बनाते थे। ठीक है, अब आगे देखिए, अब ये हम हमने देखा स्टेट आर्ट, तो इसमें अब जो जो पैलेसेस हो, पिलर्स हो, क्वाइन, स्तूपाज, केव्स, विहार, तो ये सारा चीज़ हम पहले देखेंगे कि ये कहाँ कहाँ पे मिलता है, क्या इसके फीचर्स हैं वगैरह। उसके बाद हम फिर फोक आर्ट पे ये आएंगे। ठीक है, तो पहले यहाँ पे तो ये है प्लेसेस से हम पहले शुरुआत कर रहे हैं। तो पैलेसेस, तो जो महलों पे मौर्यन पैलेसेस are found, जो मौर्यन पैलेसेस हैं वो वुडन असेंबली बिल्डिंग कुम्हरार में आपको मिलेगा। पटना का कुम्हरार एक जगह है, वहाँ पे चौरासी पिलर्स का वहाँ पे लकड़ी का असेंबली बिल्डिंग आपको मिलेगा, ठीक है। 84 लिथिक पिलर्स, मतलब लिथिक यानी कि पत्थरों से बनाया गया ये पिलर्स मिलेगा। फिर wooden wall encircle the city of Pataliputra, और जो लकड़ी के दीवार होते थे उसमें पूरे पाटलिपुत्रा को जो है वो एनसर्कल करता था, चारों तरफ घेर के रखता था। अब ये जो पैलेसेस हैं इसके क्या फीचर्स हैं, ठीक है, ये इंस्पायर्ड होता था आर्किमिडीज प्रिंसिपल्स पे, ठीक है। आर्किमिडीज प्रिंसिपल जो बायोन्सी फोर्स आपने वहाँ पे पढ़ा था, जो आ, जैसे कोई भी ऑब्जेक्ट आप अगर वाटर में, ठीक है, वाटर में आप अगर डालते हो तो उसमें क्या होता है, वो आप ये जो वेट जो है इस आ, इस ऑब्जेक्ट का उतना ही वेट का ये वाटर यहाँ से रिप्लेस करता है, ठीक है। तो इस प्रिंसिपल पे बेस्ड होता था ये पैलेसेस आर्ट एंड आर्किटेक्चर। फिर वुडन मटेरियल होता था रूफ और फ्लोर पे, मल्टी पिलर्स बनाए जाते थे, एक नहीं बहुत सारे पिलर्स बनाए जाते थे। ग्रैंड साइज होता था, बहुत बड़े बड़े। Surrounding walls with loop holes to shoot arrows, ठीक है। और इसके सोर्सेस क्या मिलते हैं हमें, कहाँ से इसके पैलेसेस के बारे में पता चलता है, तो मेगास्थनीज का इंडिका इंडिका बुक है उससे हमें पता चलता है। और फाहियान जो चाइनीज़ ट्रेवलर था उसके ट्रेवलॉग से, ट्रेवलॉग होता है जिसमें कि यात्रा का हम अपना वृत्तांत लिखते हैं, तो वो फाहियान ने तो अपने ट्रेवलॉग में लिखा था कि ये सिटी जो है वो बिल्कुल गॉड गिफ्टेड है, पाटलिपुत्रा के बारे में बात कर रहे हैं, गॉड गिफ्टेड है। And the palaces were made by spirits, और वहाँ यहाँ जो महल बनाए गए हैं वो कोई इंसानों द्वारा नहीं बल्कि परमात्मा द्वारा बनाया गया है, इस तरह की करता है, मतलब इस तरह से खूबसूरत, इस तरह से बहुत ही बढ़िया शानदार था, उसको इस तरीके से वो डिस्क्राइब करता है। सेकेंड आ जाते हैं पिलर्स। तो most widely built during the period of the Ashoka, तो पिलर्स जो है सबसे ज़्यादा जो है वो अशोका के टाइम में, ठीक है, मौर्यन एम्पायर अशोका के टाइम में ये पिलर्स ज़्यादा बनाया जाता था। And these are mainly concern with, ये जो पिलर्स हैं इस पे क्या करा जाता था, तो प्रिंसिपल ऑफ धम्मा और ऑर्डर ऑफ रूलर, जो शासक थे यानी कि अशो अशोका द ग्रेट, उनका जो ऑर्डर होता था वो सब इन पिलर्स पे उकेरा जाता था, या फिर धम्मा का प्रिंसिपल जो है वो यहाँ पे पिलर्स पे उकेरा जाता था। कमेमोरेट बैटल विक्ट्री, अगर किसी युद्ध में जीत गए हैं तो उसके बारे में वहाँ पे बताया जाता था। Social and religious values endorsement उस पे होती थी। Religious tolerance, animal consideration, respect to elders, ये सारा कुछ जो है पिलर्स पे उकेरा जाता था उस वक्त, इस तरीके से बनाया जाता था। फीचर्स क्या होते थे तो ये बिल्कुल पॉलिश्ड होता था, मोनोलिथिक होता था, स्टैंडिंग विदाउट सपोर्ट, किसी सपोर्ट के बिना ये पिलर्स स्टैंड होते थे। Engraved on simple, developed independently, बिल्कुल इंडिपेंडेंटली डेवलप किया जाता था। Tapered from bottom to tapered from bottom to top. Pillars के टॉप पर एनिमल्स होते थे। फिर चुनार सैंड स्टोन से बनाया जाता था, ये बिल्कुल फ्लैट हुआ करते थे। आप यहाँ पे पिक्चर दिखाया जाता। देखिए यहाँ पे मैं चाहता तो ये ओरिजिनल पिक्चर आपको गूगल का पिक्चर मैं आपको दिखाता, लेकिन गूगल का पिक्चर आपको वहाँ पे काम नहीं आने वाला है। ठीक है, एग्ज़ाम में आप गूगल का पिक्चर नहीं लगाओगे, वहाँ पे आपको खुद हैंड से ही बिल्कुल रफ स्केच बनाना है। मैं बिल्कुल वो प्रैक्टिकल चीज़ें आपको दिखा रहा हूँ, बिल्कुल रफ स्केच आपको फटाफट कैसे बना देना है। बस एक ये होना चाहिए कि जो जो चेक करने वाला प्रोफेसर है उसको ये लगे कि हाँ मतलब स्टूडेंट को, इस एस्पिरेंट को जानकारी है इसके बारे में, इसलिए इसने फटाफट अपना रफ स्केच भी करके दिखा दिया है। तो यहाँ पे जो है आपका ये जो सिंबल हम जो यूज़ करते हैं आज, एनिमल फिगर, इस यहाँ पे एनिमल का फिगर है। फिर यहाँ पे ये जो आप पार्ट देख रहे हो, यहाँ पे बेल विथ फोर एनिमल्स यहाँ पर पिक्चर है फोर एनिमल्स का क्लॉकवाइज, और लोटस बेल यहाँ पे ये इंक्लूडेड है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये लोटस का तरह दिख रहा है। धर्म चक्र, आपको धर्म चक्र व्हील यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये इसको साफ्ट कहते हैं, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। अच्छा, ये जो पिलर्स हैं कहाँ कहाँ पाए गए हैं फ़िलहाल के आप देखो तो दिल्ली मेरठ में ये आपको मिले मिल जाएंगे, इलाहाबाद में, सारनाथ में मिलेंगे। आपको पता ही होगा सारनाथ से ही हमने ये सिंबल जो है आज भारत का जो सिंबल है वो हमने कहाँ से लिया है, तो सारनाथ से लिया है। तो सारनाथ में ये फोर लायंस वाले सिंबल आपको यहाँ पे मिलेंगे, यानी ये जो फोर लायंस जो है वो इस पे दर्शाया गया है। फिर रामपुरवा से आपको बुल मिलेगा, सांड। संस्किसा से आपको एलिफेंट का ये पिलर्स मिलेगा, ठीक है, तो ये चीज़ें हैं। फिर अब अगला आ जाते हैं, यानी कि आप यहाँ पे आप देख, ये जो आपने देखा तो हमने पिलर्स, पैलेसेस और पिलर्स हमने कर लिए। अब यहाँ पे ये देखिए ये कॉइन्स, कॉइन्स में हम आ, आ जाते हैं नेक्स्ट।
तो कॉइन्स देखिए मोस्टली सिल्वर और कुछ कॉपर्स के हुआ करते थे। पंच मार्क्ड था विद सिंबल्स लाइक एलिफेंट का सिंबल हुआ करता था, the tree in the kneeling symbol and and the mountains, mountains और नीलिंग सिंबल्स भी होते थे। मतलब जो ट्री है वो सीधा खड़ा नहीं बल्कि ये इस तरह से कुछ झुका हुआ ट्री का भी सिंबल होता था, वो कॉइन्स पे उकेरा जाता था, ठीक है। तो ये कॉइन्स उस वक्त Mauryan Art and Architecture में था। स्तूपा देखें कि मौर्यन के टाइम में क्या था स्तूपाज का कंडीशन, तो these are the constructed to celebrate the achievement of Buddha. तो स्तूप जो है, स्तूपा, ये बुद्ध से रिलेटेड है, ठीक है। ये बुद्धा के अचीवमेंट्स को सेलिब्रेट करने के लिए ये बनाया जाता था। And the relics of Buddha kept inside stupa. और इन स्तूपाज में, ये स्तूपा देख रहे हो, ये जो स्तूपा देख रहे हो, इन स्तूपाज में आ, जो बुद्ध के अवशेष होते थे, रेलिक्स होते थे, उसे रखा जाता है, which are worshipped by monks. Recently अगर आप देखें तो बिहार के बोध गया से भगवान बुद्ध का रेलिक्स थाईलैंड ले जाया गया था, ठीक है। और थाईलैंड बुद्धिस्ट कंट्री है और वहाँ पे करीबन शायद नौ दस दिन वहाँ पे रखा गया था। और एक वहाँ पे ग्रैंड एक तरह से आप जैसे हम लोग में पूजा परफॉर्मेंस कहते हो, बुद्धिज़्म में भी, बुद्धिज़्म में बिल्कुल वो प्रे वो लोग कर रहे थे, चारों तरफ से बहुत ही पूरे देश के लोग वहाँ पे जुट रहे थे। इस जो रेलिक्स गया था बुद्धा का यहाँ से, उसको देखने के लिए, उसके सामने प्रे करने के लिए, ठीक है। तो ये इम्पोर्टेंस है बुद्धा के रेलिक्स का। तो ये जो स्तूपा बनते थे ना, ये जो स्तूपा बनाए जाते थे ना, ये बेसिकली बुद्धा के रेलिक्स को रखने के लिए उसके अंदर, and which are worshipped by monks, और जो भी मॉन्क्स होते थे, बुद्धिस्ट मॉन्क्स, वो सब इसकी पूजा करते थे। फीचर्स क्या था स्तूपा का, तो ये सेमी स्फेरिकल शेप में हुआ करता है। आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे कि ये सेमी स्फेरिकल फेस में होता है। वुडन एंड स्टोन फेंसिंग होता है चारों तरफ, ये वुडन एंड स्टोन फेंसिंग इसका रहता है। जातक स्टोरीज इस पे मेंशन होते हैं, ठीक है। जातक कहानियाँ आपने सुने होंगे, वो यहाँ पे मेंशन होते हैं। फिर अगर इस स्तूपास के स्ट्रक्चर की हम बात करें तो यहाँ पर स्ट्रक्चर में देखिए तो सबसे टॉप पर इस ये एक छतरी होता है और ये वाला जो पार्ट होता है इसको हम हर्मिका कहते हैं। ये जो है ये मेधी है और ये जो स्फेरिकल वाला सेमी स्फेरिकल जो आप देख रहे हो ये इसको अंडा कहते हैं।
ये जो द्वार टाइप का वो दिख रहा है, ये तोरण, ये रास्ता एक तरह से है, ठीक है, ये तोरण रास्ता, और ये भी एक तरफ इस तरफ भी तोरण रास्ता है, इस तरफ भी तोरण रास्ता होता है। और ये आप यहाँ पे जो फेंसिंग देख रहे हो, यहाँ पे घेरा हुआ, ये वेदिका कहलाता है। और बीच में जो प्लेसेस देख रहे हो ये पाथ कहलाता है, यानी पथास का कहते हैं इसको, ठीक है। तो इस इस तरीके का पिक्चर जो है आपको रफली रफ स्केच के तौर पे वहाँ पे एग्ज़ाम में बनाना होगा, ठीक है। अगर मेजर स्तूपा की बात करें कहाँ कहाँ का है, तो ग्रेट स्तूपा ऑफ सांची, सांची का बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको पता होगा कि great stupa of Sanchi famous, Sanchi आपको मध्य प्रदेश में मिलेगा। फिर है अमरावती स्तूपा, अमरावती जो है वो आपको आंध्र प्रदेश में मिलेगा। और नागार्जुन कोंडा स्तूपा, सॉरी अमरावती स्तूपा ये आपको आंध्र प्रदेश में नहीं बल्कि अमरावती जो है वो महाराष्ट्र में आपको मिलने वाला है। और नागार्जुन कोंडा स्तूपा जो है ये आपको आंध्र प्रदेश में मिलने वाला है। भरहुत स्तूपा जो है ये भी आपको महाराष्ट्र में मिलेगा, ठीक है। भरहुत जगह जो है वो महाराष्ट्र में है, नागार्जुन कोंडा जगह भी ये आपको आंध्र प्रदेश में है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमारा है केव, ये जो पहाड़ उस वक्त जो थे, ठीक है, rock cut chaitya halls for ascetic sects specially Ajivikas के लिए, आजीविकास बराबर caves of Jharkhand sorry of Jehanabad का जो देखें वो उसको अशोका ने बनवाया था इस गुफा को, जो कि कंप्राइज करता है Karan, Sudana, Lonas and Vishwakarma. Nagarjuna caves in Jehanabad built by Pasarth, Vadathi, Vapia and Lupika Kubu, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। गुहा विहार, अब हम आ जा आ गए हैं यहाँ पे पॉपुलर आर्ट में, यानी कि जो कि आम जनजीवन में आम लोगों की जो आर्ट एंड आर्किटेक्चर था मौर्यन पीरियड में। तो गुहा विहार की बात करें तो ये places where Buddhist monks and Jain monks resides, ये एक रहने की जगह हुआ करती थी विहार। जैसे आज जो हम हमारा राज्य का नाम बिहार जो है ये भी तो एक विहार से बना है, ठीक है। पहले बिहार बोला जाता था, ये बोलते बोलते फिर ये बिहार हो, हो गया है। विहार ये जो है वो संत साधुओं के रहने की जगह होती है।
तो उसी तरह से यहाँ पे आप देखिए ये गुहा विहार के यहाँ पे हम बात जो कर रहे हैं, यहाँ पे बुद्धिस्ट मॉन्क और जैन मॉन्क ये रहा करते थे। गुहा विहार मेन पर्पस, दो मेन पर्पस से था। ये एक रेसिडेंस के तौर पर काम आता था, जैसे हमने बताया कि बुद्धिस्ट और जैन मॉन्क्स होते थे, या फिर बुद्धिस्ट एजुकेशन के तौर पर भी यूज़ होता था गुहा विहार का। इसमें आपके वो रूम्स मिलेंगे, बीच में एक आंगन हुआ करता था, कोर्टयार्ड, ठीक है, और ये च-, ये चारों तरफ यहाँ पे ये चारों तरफ से रूम होगा और बीच में आंगन मिलता था ये गुहा विहार में। इस तरह के ये एक तरह से अ-, अब आम जो हिंदी में हम लोग बोलते हैं मठ, ठीक है, मठ जो बोलते हैं हम लोग, जो साधु संतों के रहने की जगह, तो उसी वही ये रहा करते गुहा विहार। अगला है रिंग टोंग्स। रिंग टोंग्स क्या था? ये डिस्टिंक्ट टाइप ऑफ एक मिनिएचर स्कल्पचर था। आप यहाँ पे ये स्कल्पचर देख सकते हो। पर्पस इसका कोई क्लियर नहीं है कि इस तरह के मिनिएचर स्कल्पचर क्यों बनाया जाता था उस वक्त। एंड, uh, हो सकता है कि ये रिलीजन पर्पस के लिए हो या फिर फर्टिलिटी को प्रमोट करने के लिए भी ये बनाया जा सकता है, ऐसा हिस्टोरियन जो है वो अंदाज़ा लगाते हैं। ये रिंगटोन्स इस तरह का कुछ मिला है, इस तरह का प्राप्त होता है कि ये फ्लैट सरफेस हुआ कर होता है, बॉटम में बिल्कुल फ्लैट सरफेस होता था, आप देख सकते हो। फिर डॉग नट शेप, ये आप देख सकते हो कि ये डॉग नट शेप का ये बना होता था और इंट्रिकेट डिज़ाइन भी इसमें अवेलेबल होती थी। तो ये रिंगटोन्स हुआ करता था। बात अब मौर्यन टाइम के पॉटरी की करें तो use of potters wheel became universal. जो पॉटर्स वह व्हील का इस्तेमाल करते थे वो यूनिवर्सल हो चुका है। Highly technically pottery used northern black polished ware. Highly technically pottery भी उस वक्त बनाए जाते थे जिसको नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर भी कहते हैं। And use largely for dishes and bowls. तो पोट्री का यूज़ करते किस लिए हैं? तो वही बर्तन के तौर पर या कटोरा के तौर पर। Made up of fine alluvial clay, fine alluvial मिट्टी से बनाई जाती थी। And thus having a glazing effect, इसलिए इसमें जो है ग्लेजिंग इफेक्ट भी मिलता है। नेक्स्ट आ जाता है स्कल्पचर्स की हम बात करते हैं तो Mauryan age statues carved out of stone से बनाए जाते थे, मेटल से और मिट्टी से भी बनाए जाते थे उस वक्त स्कल्पचर्स। और formed by state sponsored as well as folk art by individuals. Sculptures एक है, देखिए एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये जो स्कल्पचर्स बनाया जाता था ना उस वक्त, तो उस वक्त के दरबार में बनाया जाता था या, या फिर कहिए कि उस वक्त राजा भी बनवाते थे स्कल्पचर्स, और फिर आम जन जनजीवन में भी ये स्कल्पचर्स बनाए जाते थे, दोनों ही तरह से। ठीक है, इसके फीचर्स क्या हुआ करते थे, तो स्टैचू ऑफ बुद्धा, यक्ष यक्षिणी बनाया गया था, ब्राउन सैंडी स्टोन से बनाया जाता है, एंड स्टैचू एनिमल्स और बर्ड के बनाए जाते हैं, मेटल से ये बनाए जाते हैं। ठीक है, अब कहाँ कहाँ ये पाया गया है स्कल्पचर्स, ये स्कल्पचर्स जो आपको मिलेगा वो उड़ीसा के धौली रॉक में मिलेगा। ठीक है, यहाँ पे एलिफेंट का स्कल्पचर बनाया गया है। मथुरा में आपको यक्ष का मिलेगा, याद रखिएगा मथुरा जो है वो यूपी में है, यहाँ पे आपको यक्ष, यक्ष का स्कल्पचर्स मिलेगा। लेकिन अब पटना के दीदारगंज में एक चमार हाउस है, ठीक है, चमार हाउस नाम से है, चमार हाउस दीदारगंज पटना, यहाँ पे आपको यक्षिणी की मूर्ति मिलेगी। ठीक है, फ़िलहाल जो है यक्षिणी की मूर्ति जो है बिहार म्यूजियम में भी रखा गया है। लोहानीपुर, पटना के लोहानीपुर में आपको मिलेगा Jain style naked male statue, male statue जो कि नेक्ड है। ये आप जैन, जैन रिलीजन में आपने देखा होगा कि वहाँ के जो मॉन्क्स होते हैं जैन रिलीजन में वो बिल्कुल नेक्ड होते हैं, वो कपड़े पहनने में बिलीव नहीं करते हैं, तो ये जैन में होता है। तो ये, ये आपने यहाँ पे देखा ये स्कल्पचर्स कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं। अब नेक्स्ट आ जाते हैं टेराकोटा। तो उस वक्त जो है फोक आर्ट का पार्ट था टेराकोटा। फीचर्स क्या थे, तो इंडिविजुअल के द्वारा बनाए जाते थे। इमेजेस ऑफ फोक गॉड, जो भी लोकल देवता देवी देवता होते थे उनके टेराकोटा के बनाए जाते थे। ठीक है, फिर यहाँ पे आप देखो तो इमेजेस ऑफ एनिमल्स, बच्चों के खिलौनों के लिए बनाया जाता था, जानवरों का इमेज टेराकोटा से बनाया जाता था। ये मेनली जो है पाटलिपुत्रा में पाया गया है टेराकोटा। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि मौर्यन आर्ट्स का ना रिलीजन पे क्या इम्पैक्ट रहा है, ये देखना भी बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि मौर्यन आर्ट एंड आर्किटेक्चर का रिलीजन पे भी बहुत बड़ा इम्पैक्ट रहा है। जैसे बुद्धिज़्म में आप अगर देखो तो अभी हमने आपको बताया कि स्तूपा बनाया जाता था और बुद्धिस्ट के रेलिक्स उसमें रखे जाते थे। ठीक है, तो बहुत several Buddhist architecture such as stupas and viharas were constructed by the Mauryan king such as Ashoka and Dasarath. Ashoka Dasharath ये लोग उन्होंने बनाया था। फिर आप देखो तो रॉक कट केव्स बनाए जाते थे, जैसे बराबर की गुफाएं, नागा अर्जुन केव्स, इसको किस लिए, तो जो भी साधु संत होते थे उनके रहने के लिए या फिर फॉर रिलीजियस डिस्कर्सेस करने के लिए। Ashoka propagated the ideas of Buddhism through rock edicts like Dhamma, Dhamma principle, non-violence, religious tolerance, truth, compassion, etcetera. There were, uh, there were chief proponents of Ashoka's Buddhism. तो आप देख सकते हो बुद्धिज़्म में इसका इम्पैक्ट। फिर टेराकोटा इमेजेस ऑफ जो बुद्धा, बुद्धा का जो है टेराकोटा का इमेज भी बनाया गया है, स्टोन इमेजेस ऑफ बुद्धा बनाए गए हैं, depiction of Bodhi tree, stone coins, और फिर stone coins shows the Mauryan lines towards Buddhism. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि रिलीजन में भी इम्पैक्ट रहा है, बुद्धिज़्म में इसका काफ़ी इम्पैक्ट रहा है मौर्यन आर्ट एंड आर्किटेक्चर का। जैन, जैन रिलीजन में क्या इम्पैक्ट रहा इन्फ्लुएंस में, तो in the viharas of Mauryan architecture. तो जो विहाराज बनाए जाते थे जिसमें कि जैन, आपको हमने बताया बुद्धिज़्म और बुद्धिस्ट और जैन मॉन्क्स दोनों ही तरह के लोग रिसाइड करते थे इस विहाराज में, ठीक है। तो ये देखिए, फिर एक आजीविका सेक्ट जो था, तो Nagarjuna caves for their residence also have prolonged impact on Mauryan architect. तो नागार्जुना केव्स जिस तरह के बनाया जाता था रेसिडेंस के लिए, तो ये आपको दिखेगा आजीविका सेक्स का, सेक्ट्स का। फिर दूसरे रिलीजन्स के भी इम्पैक्ट हैं in the form of symbols and on pillar. Pillar पे और सिंबल्स के थ्रू दूसरे रिलीजन्स में भी इस वक्त के आर्ट एंड आर्किटेक्चर का एक इंपॉर्टेंट इम्पैक्ट है। आप देख सकते हो जैसे बुल बनाया गया था, बुल जो कि सिंबल ऑफ फर्टिलिटी कहा जाता है। हाथी बनाया गया था जिसको कि सिंबल ऑफ ऑस्टेरिटी, लायन जो कि सोलर सिंबल देखा जाता है, और व्हील जो है यानी कि चक्के की तरह वो सिंबल ऑफ डेथ की बात कहा जाता है, ठीक है। यहाँ पे ये नहीं होगा। अ, अच्छा, तो मौर्यन आर्ट एंड आर्किटेक्चर का बिहार पे क्या इम्पैक्ट रहा? बुद्धिज़्म पे हमने इम्पैक्ट देख लिया, यानी कि सॉरी हमने रिलीजन में इम्पैक्ट देख लिया कि रिलीजन में क्या क्या इम्पैक्ट थे, कौन कौन से रिलीजन में मौर्यन आर्ट एंड आर्किटेक्चर का इम्पैक्ट रहा है। और यहाँ पे अब हम देखेंगे बिहार पे इसका क्या इम्पैक्ट रहा है। तो Mauryan art was a splendid example of synthesis of Achaemenian and Indian art form के एक स्प्लेंडिड एग्जाम्पल रहा है। Persian language as well as Persian art form become very famous, ये बहुत ज़्यादा फेमस हुआ बिहार, बिहार में। पटना जो है major seat for Persian language learning के लिए रहा कि पर्सियन लैंग्वेज लर्निंग के लिए पटना एक मेजर इम्पोर्टेंट जगह रहा, ठीक है। आप अगर यहाँ पे देखो तो रामपुरवा Lauriya, Didarganj, Gaya caves, Jehanabad caves, ये ये सारे जो प्लेसेस हैं जहाँ से आपको मौर्यन आर्ट एंड आर्किटेक्चर के आपको रिमेंस मिलेंगे। इसके उस वक्त के कुछ कुछ ना कुछ चीज़ें आपको हिस्टोरिकल मिलेंगे, प्लेसेस यहाँ पे हैं मौर्यन आर्ट्स के। Buddhism centres as a result of Ashoka's extension of Dharma policy, ठीक है। Bihar become mayor centre, major centre of Buddhism का सेंटर रहा Bihar. Led to establishment of great universities like Nalanda, Vikramshila, Odantapuri, ये सारे यूनिवर्सिटी जो है बिहार में स्थापित हुए, ठीक है। तो अगर बुद्धिज़्म का बिहार में इम्पैक्ट है तो ऑब्वियसली बुद्धिज़्म से जुड़े हुए जो आर्ट एंड आर्किटेक्चर हैं वो भी यहाँ पे बनेगा। तो इस तरीके से बिहार में भी उसका इम्पैक्ट रहा है। Vajranarayan sect got popularise in Bihar, ये जो सेक्ट था वो बिहार में पॉपुलराइज हुआ। बिहार का जो सूखे का जो प्रॉब्लम है ना, उसको रिजॉल्व करने के लिए, उसको सॉल्व करने के लिए जो जो कार्य बिहार सरकार करती है आज के टाइम में, वो मौर्यन टाइम से इंस्पायर्ड है। डेवलपमेंट ऑफ कुछ system, canal system as that of Mauryan to provide great relief to farmers in Bihar. तो कुछ कैनाल सिस्टम बिहार के उस तरीके से डिज़ाइन किए गए, उस तरीके से डेवलप किए गए हैं जैसे मौर्यन टाइम में किए जाते थे, ठीक है। To provide great relief to farmers Bihar relief. इस तरीके से कह सकते हैं there is a profound impact of Mauryan arts on Bihar which was not limited only up to ancient places. अब मौर्यन आर्ट एंड आर्किटेक्चर का इतना ही नहीं इम्पैक्ट है कि सिर्फ एंशियंट प्लेसेस पे ही मिले, बल्कि हमने मॉडर्न तरीके से भी इस्तेमाल किया। जैसे हमने आपको देखा कि कैनाल सिस्टम यहाँ पे हमने उस वक्त की तरह बनाया है, but its impact can be even felt today. तो the Mauryan art and architecture portrayed the contemporary religious ambience in its architecture and style, yet it resulted into the flourishing state of Indian art. और ये बताता है कि इंडियन आर्ट जो है कितना फ्लोरिश था, कि इंडियन आर्ट जो है वो कितना फेमस था, इंडियन आर्ट कितनी इम्पोर्टेंट थी। The art is very mature and attractive and reflects the virtuality, sculpture, beauty and scientific technique. और ये बताता है कि इंडिया के आर्ट, इन देश का आर्ट जो है वो बहुत ही मैच्योर, अट्रैक्टिव और रिफ्लेक्ट करता था वर्चुअलिटी, स्कल्पचर ब्यूटी और साइंटिफिक टेक्निक के थ्रू इंडिया का आर्ट जो है वो बनाया जाता था, ठीक है। तो इस तरीके से हमने जो है पूरा का पूरा यहाँ पे हमने डिस्कस कर लिया है Mauryan art and architecture. उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा। ठीक है, इसी तरीके से आगे भी हम लेक्चर्स लेकर आते रहेंगे। आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। चलिए तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।